हेलो स्टूडेंट्स, मैं प्रवीण कुमार आप सब लोगों का jugal sir online classes में बहुत बहुत स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, जैसा कि हम पढ़ रहे हैं आरएसी यानी refrigeration एंड एयर कंडीशनिंग, तो इसमें हमने एक छोटा एक चैप्टर उठाया था जिसका नाम था हमारे लिए कंप्रेसर। और वो कंप्रेसर, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि कंप्रेसर एक refrigeration सिस्टम की सबसे इंपॉर्टेंट यूनिट होती है और सबसे महंगी यूनिट भी होती है। जब भी कोई refrigeration सिस्टम में कोई खराबी आती है तो उसमें सबसे बड़ी खराबी कंप्रेसर से रिलेटेड होती है। अगर कंप्रेसर फेल है तो refrigeration सिस्टम फेल हो गया है, ठीक है ना। तो कंप्रेसर को बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस में रखा गया है किसके अंदर, refrigeration सिस्टम के अंदर। तो दोस्तों आज हम बात करेंगे एक नए टॉपिक पर जिसका नाम है कंडेंसर, जिसको हम हिंदी में बोलते हैं संघनित्र, और ये भी बहुत बहुत इंपॉर्टेंट यूनिट है आपके refrigeration सिस्टम की। तो कंडेंसर जो होता है, आपको नाम से ही पता चल रहा होगा कि इसका नाम क्या है, संघनित्र, यानी ये क्या काम करेगा, संघनन का काम करेगा। और संघनन क्या होता है इसके विषय में भी हम इसमें चर्चा करेंगे। तो हालांकि हम इन सब चीजों के बारे में पहले भी पढ़ चुके हैं कि संघनन क्या होता है। तो सबसे पहले तो आप सब लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि अगर आपको कंप्लीट कंटेंट चाहिए आरएसी का, refrigeration एंड एयर कंडीशनिंग, जिस भी बच्चे की ट्रेड है और वो कोई भी गवर्नमेंट जॉब में जाना चाहता है, चाहे वो लोको पायलट हो, बीएआरसी हो, चाहे वो एनटीपीसी, एनपीसीआईएल या डीआरडीओ, इसरो, इसमें किसी भी प्रकार की तकनीकी जो भर्ती होती है टेक्नीशियन की और कई प्रकार की जो भर्तियां आती हैं, उनके लिए अगर वो अप्लाई करना चाहता है तो आपके लिए वन स्टॉप सोल्यूशन है जुगल सर क्लासेस। तो यहां पर आपको सारा कुछ मिलेगा जो आपको सिलेक्शन के लिए बिल्कुल मजबूत बनाएगा। तो आप सबसे पहले jugal sir online classes को जो ऐप है उसको प्ले स्टोर से इंस्टॉल कर लें और सारी क्लासेस और कंटेंट यहां पर आपको अवेलेबल होगा। और अगर कोई समस्या आती है तो हमारे जो पट्टी पर चलने वाले नंबर हैं उन पर आप संपर्क कर सकते हैं। अब हम आते हैं हमारे कंटेंट पर कि आज हम क्या पढ़ने वाले हैं। आज हम पढ़ने वाले हैं कंडेंसर। तो मैंने अभी बताया कंडेंसर का नाम हिंदी में अगर हम जाने तो वो होता है संघनित्र। संघनित्र थोड़ा थोड़ा जुड़ा हुआ है संघनन से, यानी ऐसा ऐसा मतलब डिवाइस, ऐसा यंत्र जो संघनन करता है। यहां पर अगर हम बेसिक डेफिनेशन में आए तो एक ऐसा यंत्र जो क्या करता है, ऐसा यंत्र यंत्र जो संघनन करता है, जो क्या करता है, जो संघनन करता है। अब कुछ लोगों को पता ही नहीं होगा भाई संघनन क्या है, संघनन करता है। संघनित्र एक ऐसा यंत्र है जो क्या करता है, संघनन करता है। लेकिन संघनन क्या होता है ये अभी बहुत सारे लोग नहीं जानते। क्यों जानते हो सब लोग? Good morning Ankit, good morning.
ठीक है, जानते हो क्या होता है संघनन? अगर जानते हैं कुछ भी इंफॉर्मेशन है इसके विषय में तो आप चैट में लिख सकते हैं, कमेंट में लिख सकते हैं। तो देखो, संघनन के विषय में अगर हम बात करें तो संघनन का मतलब है किसी वाष्प का, किसी वाष्प का द्रव में बदलना। क्या होना? किसी वाष्प का संघनन का यह तात्पर्य है कि किसी वाष्प का किसमें बदलना, द्रव में बदलना क्या कहलाता है? संघनन। किसी वाष्प का द्रव में बदलना क्या कहलाता है? संघनन। अब वाष्प जब द्रव में बदलेगी, अब आप जानते हैं कोई भी, कोई भी अगर पदार्थ होता है वो द्रव है तो उसको वाष्प में बदलने के लिए, यानी वो वाष्प बना होगा उसके लिए उसमें बहुत सारी ऊर्जा डाली होगी। जैसे आप पानी को गर्म करते, पानी क्या है? द्रव है। अब पानी से आप वाष्प बनाते हैं तो पानी से वाष्प बनाने के लिए आपको गैस को ऑन करके रखना पड़ता है बहुत लंबे समय के लिए, जिससे वो उस तापमान पर पहुंचती है और उस तापमान के पश्चात फिर वो किस पे चली जाती है, वाष्प में परिवर्तित हो जाती है। लेकिन एक बहुत ही बड़ी मात्रा में उसको ऊष्मा देनी पड़ती है, यानी इसको बहुत ज्यादा एनर्जी लगी होगी तब ये वाष्प बनी। अब वो वाष्प वापस अगर इसमें आना चाहे तो जब वो ऊर्जा लेकर वाष्प बनी थी, मेरी बात ध्यान से सुनना, वो वाष्प ऊर्जा लेकर बनी थी, वो ऊर्जा उस वाष्प के अंदर है, लेकिन जब वो वापस अपने रूप में आएगी द्रव रूप में, तो क्या वो ऊर्जा उसको छोड़नी पड़ेगी? बिल्कुल छोड़नी पड़ेगी। यानी जब वाष्प से द्रव बनता है तो क्या मुक्त होती है? मुक्त होती है ऊष्मा, मुक्त होती है ऊष्मा। क्या मुक्त होती है? ऊष्मा मुक्त होती है। अब ये जो ऊष्मा है, मेरी बात ध्यान से सुनना, यहां पर एक विशेष बात है, ये जो ऊष्मा है ये मुक्त तो होती है, लेकिन इस ऊष्मा के मुक्त होने से तापमान में अधिक परिवर्तन नहीं होता, यानी लगभग तापमान समान रहता है। ये बात का ध्यान रख लो। और अब बाप रे, यानी ऊष्मा भी निकल गई और तापमान भी वैसे का वैसे ही रहा, तो ऐसी ऊष्मा तो कुछ अलग प्रकार की ऊष्मा है, क्योंकि ऊष्मा देने से तो तापमान बढ़ता है, ऊष्मा लेने से तापमान घटता है। जैसे आप लोग क्या करते हो, आपने चाय बनाई, अब चाय बनाकर गरम गरम चाय आप पी नहीं सकते क्योंकि आपको पता है आपकी जीभ जल जाएगी, होंठ जल जाएंगे, है ना, ज्यादा गर्म नहीं पीते ना, तो फिर क्या करते हैं, उसको टेबल पर रख देते हैं थोड़ी देर के लिए, जिससे क्या होता है उसके अंदर की ऊष्मा निकल जाती है। जब उसमें से ऊष्मा निकली तो उसका तापमान कम हुआ, अब तापमान इतना हो गया कि अब आप उसको आसानी से पी सकते हैं। ज्यादा देर छोड़ दी और भूल गए तो फिर वो ठंडी हो जाएगी बिल्कुल। यानी क्या हो रहा है, जैसे जैसे किसी सिस्टम से ऊष्मा बाहर निकलती है वो सिस्टम ठंडा होता जाता है, और जैसे जैसे किसी सिस्टम के ऊष्मा अंदर जाती है वो गर्म होता जाता है। अब यहां पर ऊष्मा बाहर निकल रही है तो इसको ठंडा होना चाहिए, लेकिन ये नहीं हो रहा, इसका तापमान लगभग कांस्टेंट है। अब जब इसका तापमान कांस्टेंट है तो ये ऊष्मा जो निकली है भाई ये विशेष ऊष्मा है, ये उष्मा कौन सी उष्मा है? ये गुप्त उष्मा है, इसके निकलने का पता ही नहीं चला। इस गुप्त उष्मा का कारण काम क्या होता है? अवस्था में परिवर्तन। बस गुप्त उष्मा का काम क्या होता है? अवस्था में परिवर्तन। अगर ये गुप्त उष्मा द्रव में जुड़ती है तो वो वाष्प में परिवर्तित हो जाता है, या फिर वो वाष्प से निकलती है तो वो द्रव में परिवर्तित हो जाता है, अवस्था में परिवर्तन। ये है साहब यहां पर संघनित्र का कॉन्सेप्ट। अब ये, ये अवस्था में परिवर्तन करने के लिए ये जो गुप्त उष्मा को इस वाष्प से निकालकर बाहर फेंकना, ये कार्य कौन करता है? ये कार्य करता है हमारा संघनित्र, ठीक है ना। यहां पर थोड़ा सा स्पेलिंग मिस्टेक हो गई है, कंडेंस लिख दिया मैंने, कंडेंसर नहीं लिखा पूरा, ठीक है। संघनन क्या हो गया? वाष्प का द्रव में परिवर्तित होना क्या कहलाता है? संघनन कहलाता है। वाष्प का द्रव में परिवर्तित होना क्या कहलाता है? संघनन कहलाता है। और संघनित्र यही कार्य करता है। क्या कार्य करता है संघनन? संग, सॉरी, संघनित्र संघनन का कार्य करता है, यानी वाष्प को द्रव में परिवर्तित करता है। Good morning, good morning BK जी। क्या आपको यहां तक सारी चीजें क्लियर हैं? किसी को कोई कष्ट तो नहीं है? आगे चलें। अब मैं आपको पूरा जो सिस्टम है हमारा रेफ्रिजरेशन का वो बना के दिखाता हूं, और उसमें दिखाता हूं कि किस जगह पर, किस जगह पर होता है हमारा कंडेंसर और ये क्या कार्य करता है हमारे रेफ्रिजरेशन सिस्टम के अंदर, ठीक है। बहुत बढ़िया से। यहां पर सबसे पहले एक डिवाइस होता है जिसको हम बोलते हैं इवेपोरेटर, जिसको हिंदी में हम बोलते हैं वाष्पीकरण या वाष्पीकृत। इवेपोरेटर, इसको बोलते हैं हम वाष्पीकारक, वाष्पीकारक, या फिर एक और इसका नाम है हिंदी में वाष्पित्र। जैसे संघनित्र है ऐसे वाष्पित्र, ठीक है ना। इसको भी हम पढ़ेंगे। इस वाष्पित्र से जो निकलती है रेफ्रिजरेंट वो किसमें जाता है? वो जाता है आपके कंप्रेसर के अंदर। कंप्रेसर इसे क्या करेगा? कंप्रेस करेगा। ये क्या है? ठीक है। और यहां पर होता है हमारा संघनित्र।
इसका ही नाम एक और होता है द्रवणित्र भी बोलते हैं इसको। क्या बोलते हैं? द्रवणित्र, संघनित्र और द्रवणित्र। द्रवणित्र का मतलब द्रव में परिवर्तन परिवर्तन करने वाला यंत्र, द्रवणित्र, ठीक है ना। इसके बाद कंडेंसर से जो यहां पर निकलता है वो जाता है रिसीवर में। ये है आपका रिसीवर, और ये रिसीवर से फिर जाता है एक एक्सपांशन वॉल में, और उस एक्सपांशन वॉल से ये जाता है किसमें, वापस इवेपोरेटर में। इस प्रकार से ये पूरा का पूरा साइकिल है। क्या होगा, यहां से निकला, यहां पर गया रिसीवर, और इसको बोलते हैं हम एक्सपांशन वॉल अंग्रेजी में, और हिंदी में प्रसरण, प्रसरण वॉल, ठीक है। ये हमारा पूरा का पूरा रेफ्रिजरेशन सिस्टम होता है। इस पूरे रेफ्रिजरेशन सिस्टम में आप देख सकते हैं कंप्रेसर जो हम पढ़ चुके हैं, उसके जस्ट बाद आता है कंडेंसर, जिसको बोलते हैं हम संघनित्र या द्रवणित्र, जिसके विषय में अभी हमें पढ़ना है, ठीक है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट यहां पर डिवाइस है जो इसके अंदर यूज हो रही है। इसको थोड़ा सा साइड में कर देते हैं। देखो बहुत बढ़िया से आपको समझ में आ गया कि कंडेंसर किस स्थान पर होता है और कंडेंसर का कार्य क्या होता है, यह भी अभी मैं यहां पर बता दूंगा। सबसे पहले आप इस बात से परिचित हो जाएं कि यहां पर जो, जो रेफ्रिजरेंट आ रहा है वो कौन सा रेफ्रिजरेंट आता है, द्रव। ये द्रव रेफ्रिजरेंट इवेपोरेटर में जाता है। इवेपोरेटर क्या करेगा, ये जो रेफ्रिजरेटेड स्पेस है यानी जिसको ठंडा करना है उस स्पेस से हीट निकालेगा, उस स्पेस से हीट खींचेगा। जब उस स्पेस से हीट खींचेगा यानी स्पेस से हीट निकल रही है, तो वो स्पेस जहां से हीट निकलती है, जिस सिस्टम में से हीट बाहर जाती है, वो सिस्टम उसमें हीट की कमी होने के कारण तापमान में कमी होती है, इसीलिए वो ठंडा हो जाता है। जैसे मैंने बताया चाय के ग्लास को टेबल पर ज्यादा देर तक रख दोगे तो इस चाय के अंदर की ऊष्मा बाहर चली जाएगी, यानी चाय में से निकल जाएगी, तो चाय में ऊष्मा की कमी हो गई तो चाय का तापमान घट जाता है। वैसे ही यहां पर जो रेफ्रिजरेटेड स्पेस है उसमें से ऊष्मा निकली और वो निकली कहां पर है, इवेपोरेटर में, और इवेपोरेटर ने वो किसको दे दी, भाई एक जगह से ऊष्मा निकली है तो कहीं ना कहीं तो जाएगी। ये सिंपल बात है। ऊष्मा को आप, ऊष्मा क्या है, एक ऊर्जा का रूप है, और ऊर्जा के लिए एक सबसे इंपॉर्टेंट सेंटेंस है कि energy can not be created and या ऐसे बोल सकते हैं energy can neither be created and nor be destroyed. मतलब ऊर्जा को ना तो आप बना सकते हैं और ना ही आप खत्म कर सकते हैं। आपके हाथ में है तो बस इतना कि आप एक रूप से दूसरे रूप में परिवर्तित कर सकते हैं। तो यहां पर भी क्या होता है, जो ऊष्मा ऊर्जा जो सिस्टम से, जो रेफ्रिजरेटेड स्पेस से निकाली है उसको आप खत्म नहीं कर सकते। तो उस ऊष्मा को कहां डाल दिया आपने, उसको डाल दिया आपने रेफ्रिजरेंट के अंदर। अब रेफ्रिजरेंट क्या करेगा बेचारा, वो द्रव अवस्था में था, वो उस ऊष्मा को लेकर वाष्प अवस्था में परिवर्तित हो गया। किसमें हो गया, वाष्प अवस्था में। ठीक है, अब वही वाष्प, वाष्प रेफ्रिजरेंट जो है वो किसके पास जाएगा, कंप्रेसर के पास। और कंप्रेसर क्या करेगा, उसका प्रेशर बढ़ा देगा। प्रेशर के साथ साथ टेम्परेचर भी बढ़ जाता है कुछ हद तक। अब यहां पर वाष्प आ रही है, क्या आ रही है इसमें, वाष्प। और ये वाष्प किसमें जाएगी अब, कंडेंसर में, हाई प्रेशर वाली वाष्प। और इस हाई प्रेशर वाली वाष्प को कंडेंसर क्या करेगा, इसमें से हीट निकालेगा। पहले स्पेस में से हीट निकाली थी और रेफ्रिजरेंट में डाली थी, अब रेफ्रिजरेंट से हीट निकालेगा और किसको, सराउंडिंग या जो हमारा एटमॉस्फेयर है उसमें डाल देगा। तो जब इसमें से हीट निकलेगी तो ये भी क्या हो जाएगा, ठंडा। लेकिन यहां पर टेम्परेचर कम नहीं होगा, यहां पर टेम्परेचर की जगह क्या होगा, यहां पर इसकी अवस्था में परिवर्तन हो जाएगा। क्योंकि मैंने क्या बताया, गुप्त ऊष्मा का खेल चल रहा है। वो तो ठंडा हो गया, उसकी ऊष्मा निकली, तो यहां पर जिसको ऊष्मा दी उस, उस जैसे सराउंडिंग है, सराउंडिंग के पास ऊष्मा जा रही है, बाहरी आवरण के पास ऊष्मा जा रही है, तो बाहर का तो गर्म हो जाएगा और ये क्या हो जाएगा, ये वाष्प से द्रव में परिवर्तित हो जाएगा। ठीक है, ये द्रव रिसीवर में जाएगा और रिसीवर इसकी कॉन्टिन्यूअस सप्लाई किसके पास भेज देगा, एक्सपांशन से होते हुए इवेपोरेटर के पास भेज देगा। क्या ये सब लोगों को समझ में आ गई है बात? अगर इतनी बात समझ में आ रही है तो बहुत ही आप लोगों को क्लैरिटी है इसमें। अब इसी चीज को मैं थोड़ा सा आगे बढ़ाऊं तो आप लोगों को मैं बताना चाहूंगा कि अभी हमने क्या पढ़ा, एक कंडेंसर, क्या देखा अपन ने, कंडेंसर, जिसका एक नाम क्या है, संघनित्र, और दूसरा नाम क्या है, द्रवणित्र। ध्यान रखें, सारे नाम ध्यान रखें, क्योंकि परीक्षा में किसी भी नाम से इसको बुलाया जा सकता है। आप यूं नहीं बोल सकते कि मुझे तो सर ने संघनित्र ही बताया था, द्रवणित्र तो बताया नहीं, यानी ये तो कोई नई चीज आ गई है जो हमें पढ़ाई नहीं गई। तो भैया ध्यान से सुन लो, द्रवणित्र भी क्या होता है, संघनित्र को ही बोलते हैं, और इंग्लिश में बोलेंगे कंडेंसर। कई बार आपके परीक्षा में कंडेंसर भी शब्द आता है, हिंदी में लिखा हुआ कंडेंसर भी आता है, संघनित्र भी आता है, द्रवणित्र भी आता है, ठीक है ना। और अब उसका मन करे तो कुछ और भी लिख सकता है इनसे रिलेटेड, पर ये, ये जो शब्द है ये तो आते ही रहते हैं, ठीक है। यहां तक सब बच्चों को क्लियर है, किसी को कोई कष्ट तो नहीं है? अगर है तो बताएं।
ठीक है दोस्तों, अब ये द्रवणित्र और संघनित्र में हमने देखा कि इसमें क्या हो रहा था, उच्च दाब वाली वाष्प आ रही थी। क्या आ रही थी? उच्च दाब वाली, हाई प्रेशर वाष्प आ रही थी। संघनित्र ने प्रेशर के साथ कुछ किया है क्या छेड़खानी? बिल्कुल नहीं। टेम्परेचर के साथ थोड़ी बहुत हो सकती है। क्यों होती है टेम्परेचर के साथ? क्योंकि कुछ ऊष्मा ऐसे वैसे भी लॉस हो जाती है, ठीक है ना, एकदम कांस्टेंट टेम्परेचर पे ही नहीं होता, टेम्परेचर के साथ कुछ तो होता है, लेकिन ऑन एंड अराउंड यानी कि एवरेज टेम्परेचर उसका सेम ही रहता है। जब बाहर निकलेगा तो क्या होगा, वही हाई प्रेशर का द्रव निकलेगा। यानी एंट्री तो किसने मारी थी? हाई प्रेशर की वाष्प ने, वाष्प रेफ्रिजरेंट ने, और बाहर कौन निकल रहा है इसमें से? हाई प्रेशर का द्रव। और ऐसा क्या हो रहा है, ये कंडेंसर क्या है, ये हीट एक्सचेंजर का कार्य कर रहा है। किसका? हीट एक्सचेंजर का, यानी ये रेफ्रिजरेंट में से हीट निकालकर किसको, बाहरी वातावरण को दे रहा है, सराउंडिंग को। इसको अंग्रेजी हिंदी में बोलते हैं परिवेश, परिवेश को दे रहा है। अब परिवेश इसको लेकर खुश है और गर्म हो रहा है परिवेश, लेकिन यहां पर अवस्था में परिवर्तन हो रहा है। क्या हो रहा है? अवस्था में परिवर्तन। तो इतनी बात आप समझ चुके हैं। ये क्या है, एक तरह का हीट एक्सचेंजर है, यानी ऊष्मा स्थानांतरण की इकाई है जो क्या करती है, अवस्था में परिवर्तन करती है। कौन सी अवस्था से कौन सी अवस्था में परिवर्तन होता है, यानी इसमें रेफ्रिजरेंट वाष्प अवस्था से द्रव अवस्था में परिवर्तित होता है। ये इसकी मुख्य बात है। क्लियर है बात भाई सबको? किसी को किसी प्रकार का दुख तो नहीं है? अगर है तो अभी अवगत कराएं। इसके विषय में अब हम कुछ दो शब्द लिखना चाहेंगे, जो भी हमने पढ़ा उसको शब्दों में बयां करना चाहेंगे। इसका परिचय लिखे हम इसके विषय में, इंट्रोडक्शन। इसका उपयोग ध्यान से सुनना, किसका उपयोग? संघनित्र का उपयोग। इसका उपयोग refrigeration सिस्टम में सिस्टम में उच्च दाब वाले, उच्च दाब वाले स्थान पर किया जाता है। किस पर किया जाता है? उच्च दाब वाले स्थान पर किया जाता है। ठीक है, उच्च दाब वाले स्थान पर इसका उपयोग किया जाता है। ठीक है, दूसरी बात, इसे, इसे द्रवणित्र भी कहते हैं, द्रवणित्र भी कहते हैं। ठीक है, यहां तक तो किसी को कोई तकलीफ नहीं होगी। यह एक, यह एक ऊष्मा विनियमित्र होता है। ऊष्मा विनियमित्र का मतलब समझते हैं हीट एक्सचेंजर। यह एक ऊष्मा विनियमित्र होता है यानी हीट एक्सचेंजर होता है, होता है, जिसका उपयोग, ध्यान से देखना, इसका उपयोग किसके लिए किया जाता है? संपीड़क से प्राप्त, जो संपीड़क से प्राप्त होती है, संपीड़क से प्राप्त उच्च दाब वाष्प को द्रव में परिवर्तित करना है। उपयोग संपीड़क से प्राप्त उच्च दाब वाष्प को द्रव में परिवर्तित करने के लिए किया जाता है, करने के लिए किया जाता है। हो गया समझ में आगे बात? इसका उपयोग किसके लिए किया जाता है? उच्च दाब पर प्राप्त जो कंप्रेसर से प्राप्त ऊष्मा होती है, सॉरी वो वाष्प होती है, उस वाष्प को द्रव में परिवर्तित करना इसका मुख्य कार्य है।
अब देखो, संघनित्र से संघनित्र से संघनन के दौरान, संघनन के दौरान मतलब संघनन मतलब अवस्था परिवर्तन, कंडेंसेशन के दौरान प्राप्त गुप्त ऊष्मा, प्राप्त गुप्त ऊष्मा, गुप्त ऊष्मा सीधे या किसी अन्य माध्यम से माध्यम से वातावरण में जोड़ी जाती है, जोड़ी जाती है। यानी वो ऊष्मा कहां जाती है? वातावरण में जोड़ी जाएगी। समझ में आई बात? क्लियर है सबको भाई? इसका उपयोग, संघनित्र का उपयोग ध्यान रखें, या फिर इसका सिलेक्शन ऐसे लिखते हैं, संघनित्र का चयन कि कौन सा संघनित्र यूज होगा उसका चयन, संघनित्र का चयन refrigeration की क्षमता, refrigeration की क्षमता, उपयोग किए जाने वाले रेफ्रिजरेंट, रेफ्रिजरेंट एवं कूलिंग माध्यम पर, माध्यम पर निर्भर करती है, निर्भर करता है।
ठीक है, ये उन पर <clears throat> निर्भर करता है। और इसका उपयोग मुख्यतः, इसका उपयोग कहां किया जाता है, कहां किया जाएगा इसका उपयोग? मुख्यतः रेफ्रिजरेशन इकाई, ठीक है ना, मुख्यतः refrigeration, air conditioning, power plant, steam power plant या भाप ऊर्जा संयंत्र बोलते हैं इसको, भाप ऊर्जा संयंत्र, अंग्रेजी में बोलते हैं स्टीम पावर प्लांट आदि में किया जाता है। कहां कहां किया जाता है इसका उपयोग? एक तो रेफ्रिजरेशन में तो किया ही जाता है, दूसरा रेफ्रिजरेशन से जुड़ा हुआ एयर कंडीशनिंग, और तीसरा है जो <clears throat> स्टीम पावर प्लांट है, यानी जहां पर भाप से इलेक्ट्रिसिटी बनती है वहां पर भी इसका उपयोग किया जाता है। Kajal Soni ji, good morning Kajal. तो क्लियर है ये यहां तक भाई सबको कि कंडेंसर क्या है और इसका उपयोग कहां किया जाता है, ये आप, आप लोगों को समझ में आ गई होगी बात। अब इसकी जो टेक्निकल सिस्टम है कि किस प्रकार से वर्क करता है उस पर थोड़ा सा मैं ध्यान देना चाहूंगा, ठीक है। अब यहां पर पीएच डायग्राम आएगा, यानी प्रेशर और एंथैल्पी डायग्राम आएगा, जो अपन ने जब रेफ्रिजरेशन के बेसिक्स पढ़ रहे थे अपन, तब भी मैंने आप लोगों को बताया था। तो जिन लोगों ने अभी रेफ्रिजरेशन के बेसिक्स नहीं पढ़े हैं वो ऐप को इंस्टॉल करके वहां पर आपको कंप्लीट क्लासेस मिल जाएंगी, उसमें वो देख सकते हैं। लेकिन अभी भी मैं फिर से थोड़ा बहुत उसको इंट्रो दे देता हूं आपको किस प्रकार से वो काम करता है। देखो यहां पर अगर आप देखेंगे तो एक तरफ है हमारा रेफ्रिजरेशन सिस्टम, मैं वापस से बना देता हूं रेफ्रिजरेशन सिस्टम। यहां पर इवेपोरेटर है, इवेपोरेटर, ठीक है ना, मोटे मोटे कंपोनेंट यहां पर हम सब लिख देते हैं, ठीक है ना। यहां पर क्या है, कंप्रेसर, ये कंप्रेसर है साहब। इसके बाद क्या लगा रहेगा, कंडेंसर, ये कंडेंसर। इसके बाद क्या है, एक्सपांशन वॉल्व। इसके बाद क्या है, वापस इवेपोरेटर, ये एक्सपांशन वॉल्व और ये कंप्रेसर, ठीक है।
यही है। देखो अब सबसे पहले हम इवेपोरेशन की टेक्निक को देखते हैं कि इवेपोरेशन में क्या होता है। इवेपोरेशन में यहां से द्रव गया, ये वाष्प में परिवर्तित हुआ, ठीक है ना। अब ये द्रव कौन सा आ रहा था, क्या ये उच्च दाब पर ही आ रहा था या उच्च ताप पर? नहीं, ये यहां पर जब एक्सपांशन वॉल से हम इसको एक्सपांड करते हैं तो यहां पर क्या हो जाता है, प्रेशर बहुत कम होता है, और यहां पर वही प्रेशर, यानी प्रेशर के साथ छेड़खानी क्या इवेपोरेटर करता है? बिल्कुल नहीं करता, यानी प्रेशर जितना था उतना ही रहेगा, लेकिन कम है। तो अगर मैं यहां पर प्रेशर प्रेशर एंथैल्पी डायग्राम बनाऊं तो एंथैल्पी का मतलब होता है ऊर्जा और प्रेशर का मतलब है प्रेशर, यानी यहां पर तो है प्रेशर, ध्यान से देखना, और यहां पर है एंथैल्पी, एंथैल्पी मतलब ऊर्जा, ठीक है ना। अब जैसे जैसे आप देखोगे कि यहां पर कांस्टेंट प्रेशर से, अच्छा इसका एक वो वो भी होता है ऐसा सा डायग्राम, ठीक है ना, ये सेचुरेशन लाइंस है, दोनों तरफ की सेचुरेशन लाइन, इधर ये सॉलिड से लिक्विड में है। चलो यहां पर चलते हैं। तो बहुत ही लो प्रेशर की बात करूं मैं, ये कांस्टेंट प्रेशर होगा, कौन सा प्रेशर, ये प्रेशर होगा इवेपोरेटर प्रेशर। तो यहां पर ये कांस्टेंट प्रेशर पर क्या हो रहा है, इसकी एंथैल्पी इधर मैं मानता हूं कि बढ़ रही है, तो यानी कि यहां पर एंथैल्पी बढ़ेगी ना। क्यों बढ़ेगी एंथैल्पी? क्योंकि इसके अंदर ऊर्जा जुड़ रही है, तो ऊर्जा जुड़ रही है तो ऊर्जा बढ़ रही है, लेकिन प्रेशर कांस्टेंट है, तो कांस्टेंट प्रेशर पर, प्रेशर कांस्टेंट पर ऊर्जा बढ़ रही है, इधर ऊर्जा बढ़ती है, इधर प्रेशर बढ़ता है, लेकिन ये ऊपर नहीं जा रहा, ये एक जगह पर ऐसे ही चल रहा है। तो ये नहीं कि प्रेशर तो कांस्टेंट है लेकिन ऊर्जा बढ़ रही है, और वो ऊर्जा कहां तक जाएगी, यहां तक। जब ये क्या हो जाएगा, यहां पर ये क्या था, द्रव, द्रव से ये वाष्प में परिवर्तित हो गया, यानी जस्ट परिवर्तित हुआ ही है, द्रव से वाष्प में परिवर्तित हुआ हुआ ही है, ठीक है। अब इसको थोड़ा सा और अच्छे से अगर मैं आप लोगों को बताऊं तो ये जो द्रव आया था, ये जो द्रव आया था, इसमें कहीं ना कहीं अगर हम रिसीवर का इस्तेमाल नहीं करते हैं और किसी दूसरे डिवाइस का इस्तेमाल नहीं करते हैं तो इसके अंदर कुछ वाष्प भी होती है ऑलरेडी, कुछ वाष्प भी होती है। यानी कि मैं यहां पर यूं बोल दूं कि सारा का सारा द्रव नहीं था, इसमें कुछ वाष्प थी इस प्रकार से, यानी ये सेचुरेटेड था, अंदर मिक्सचर था।
है ना। अब यहां से मैं देखूंगा क्या होगा, जैसे ये इवेपोरेशन हो गया साहब, इवेपोरेशन के बाद ये कहां जाता है, कंप्रेसर के पास। अब कंप्रेसर क्या करेगा, इसको प्रेशराइज करेगा। अच्छा प्रेशराइज करेगा तो क्या इसका प्रेशर के साथ साथ टेम्परेचर भी बढ़ेगा, सुपर हीट होगा ना ये, तो प्रेशर के साथ साथ टेम्परेचर भी बढ़ेगा, यानी ये सुपर हीट भी होगा। तो ये ऐसे बढ़ रहा है प्रेशर, इसको मैं ये कर देता हूं, कलर चेंज कर देता हूं, ये ऐसे बढ़ रहा है प्रेशर। अब ये हो गया है सुपर हीट। लेकिन किंतु परंतु जैसे ही इसने प्रेशर बढ़ाया और ये हुआ सुपर हीट, इस, इसको बोलेंगे हम कंप्रेशन। कौन सा हुआ ये कार्य, कंप्रेशन, क्योंकि कंप्रेसर का काम है तो कंप्रेशन ही होगा ये, ये कंप्रेशन हो गया साहब। अब कंप्रेशन के बाद ये किसमें जाएगा, एक्सपांशन वॉल्व में। एक्सपांशन वॉल्व क्या करता है, इसको क्या करता है एक्सपांशन वॉल्व, अरे नहीं, एक्सपांशन वॉल्व के पहले तो ये कंप्रेसर यहां पे, कंप्रेसर से पहले किसमें जाएगा, कंडेंसर में, सॉरी। <clears throat> कंडेंसर क्या करता है, कांस्टेंट प्रेशर पे, भाई प्रेशर तो अब इंक्रीज हो गया है, लेकिन वो इंक्रीज्ड कांस्टेंट प्रेशर पे क्या करेगा, हीट को छोड़ेगा। तो ये कांस्टेंट प्रेशर और ये हीट छोड़ेगा कब तक, जब तक ये द्रव में परिवर्तित ना हो जाए। यानी यहां पर क्या है, ये वाष्प है और ये वाष्प किसमें परिवर्तित हो रही है, द्रव में, ठीक है ना। अब ध्यान से देखना, ये वाष्प तो यहां पर भी है और द्रव यहां पर भी है, लेकिन इस वाष्प को थोड़ा और ज्यादा क्या कर दिया गया है, गर्म कर दिया गया है, सुपर हीट कर दिया गया है। तो इस सेक्शन को बोलूंगा मैं सुपर हीटिंग। क्या बोलूंगा इसको मैं, सुपर हीटिंग, यानी ज्यादा हीट हो गया, ये जरूरत से ज्यादा हीट हो गया। और यहां पर जरूरत से ज्यादा ठंडा हो गया तो इसको बोलूंगा मैं सब कूलिंग, सब कूलिंग, है ना। और सीधा का सीधा अब होगा एक्सपांशन, ये वाला पास करके अब किसमें जाएगा, एक्सपांशन। एक्सपांशन क्या होता है, आइसो एंथैल्पिक एक्सपांशन होता है, यानी इसमें ऊर्जा का कोई फेरबदल नहीं होता, बस प्रेशर एकदम से डिक्रीज हो जाता है। तो ऊर्जा सीधी की सीधी कांस्टेंट रहेगी एंथैल्पी, और प्रेशर डिक्रीज हो जाएगा। तो ये इस प्रकार से आएगा, इस प्रकार से आएगा, ठीक है ना। तो ये बनेगा आपका एक्सपांशन सिस्टम, ये कंप्रेशन है, और ये क्या है यहां पर कंडेंसेशन, संघनन, और ये क्या है आपका एक्सपांशन। ये हो गया आपका कौन सा डायग्राम, पीएच डायग्राम। क्या बनाइए, पीएच डायग्राम। समझ में आई बात? अब जो कंडेंसर का, कंडेंसर की बात कर रहे हैं अपन सिर्फ, ये तो सब इसमें इवेपोरेटर भी है, इसमें कंप्रेसर भी है, इसके अंदर एक्सपेंशन वॉल्व भी है। हम सिर्फ और सिर्फ अगर इसकी बात करें किसकी, कंडेंसर की, तो यहां से ये जो ऊर्जा है और ये जो ऊर्जा है, ये इतनी ऊर्जा, ध्यान से देखना, ये इतनी ऊर्जा कौन किसको देगा? ये इतनी ऊर्जा रेफ्रिजरेंट में निकालकर, रेफ्रिजरेंट से निकालकर कंप्रेसर किसको दे रहा है? सराउंडिंग को। यानी ये टोटल हीट है जो रिजेक्ट हो रही है, हीट रिजेक्टेड, ये टोटल हीट है जो रिजेक्ट हो रही है किसको? सराउंडिंग को। यानी इतनी हीट यहां से यहां के बीच की जो, अगर यहां के एंथैल्पी कुछ होगी तो उस एंथैल्पी में और यहां की एंथैल्पी के बीच का जो डिफरेंस होगा वो एनर्जी डिफरेंस, उतनी ऊर्जा ये रेफ्रिजरेंट से निकालकर किसको दे रहा है? परिवेश को दे रहा है। कौन दे रहा है? कंडेंसर। तो ये बात आपको समझ में आ गई, ये बात आपको समझ में आ गई। किसी को कोई कष्ट तो नहीं है इसमें? बता दो भाई एक बार, अगर किसी को अभी भी कोई डाउट हो तो। ठीक है, देखो अब इसकी पूरी क्रियाविधि अपन यहां पर समझते हैं। ये वाले को हम मिटा देते हैं, मिटा दो ये वाला। चलो इस डायग्राम को थोड़ा छोटा किया जाए, इसको साइड में लाया जाए, ज्यादा साइड में हो गया अरे ठीक है, यहां पर ठीक है। ये वाला डायग्राम उड़ाया जाए, ये अपने पहले भी देख लिया, इसको करो डिलीट। खाली स्थान, अब इस खाली स्थान के अंदर हम लिखेंगे क्या? देखो इवेपोरेटर ने इवेपोरेशन किया, इवेपोरेटर ने इवेपोरेशन किया और किसमें परिवर्तित कर दिया? इवेपोरेटर ने वाष्प में। इवेपोरेटर ने किसमें परिवर्तित कर दिया? यहां पर द्रव प्लस वाष्प था, इसको वाष्प में परिवर्तित कर दिया। अब ये सुपर हीटेड वाष्प है, इसको कंप्रेसर में डाला गया है, इस वाष्प को कंप्रेसर में डाला गया है।
ठीक है ना। यहां पर हम क्या करेंगे, वाष्पित्र से प्राप्त, किससे प्राप्त, वाष्पित्र। भाई ये तो वाष्पित्र था नीचे वाला, इस वाष्पित्र से जो प्राप्त ऊष्मा है वो किसमें जा रही, कंप्रेसर में। वाष्पित्र से प्राप्त सुपर हीटेड, सुपर हीटेड रेफ्रिजरेंट संपीड़क में जाता है। क्रियाविधि देखते हैं। और संपीड़क इसका क्या करेगा भाई, संपीड़क में आ तो गया है सुपर हीटेड, लेकिन संपीड़क इसका करेगा क्या? ठीक है, अशोक प्रजापति जी बोल रहे हैं कि सर ये क्लास डीजल की क्लास है क्या? ये क्लास बच्चों आरएसी की है, आपको टाइटल पे नहीं दिखता क्या, RRB ALP लिखा हुआ है, RAC refrigeration and air conditioning. आपको आपका सिलेबस नहीं पता? <laughs> काजल जी आप ही बताए। अच्छा <laughs> आरएसी की है, refrigeration and air conditioning, refrigeration और एयर कंडीशनिंग की है ये। जो डीजल, डीजल मैकेनिक होते हैं ना, उनको भी ये जरूरत पड़ती है, क्योंकि डीजल मैकेनिक जनरली काम करते हैं इंजन के उस ऊपर, और इंजन को आपको पता है इंजन को भी ठंडा करने की आवश्यकता होती है, क्योंकि इंजन बहुत ज्यादा गर्म हो जाता है तो उसकी एफिशिएंसी, उसकी दक्षता कम हो जाती है। इसलिए आप लोगों ने देखा होगा जैसे ट्रैक्टर का इंजन है तो ट्रैक्टर के इंजन के बाहर रेडिएटर लगा होता है, वो रेडिएटर क्या करता है, उसकी अंदर की ऊष्मा को बाहर फेंक देता है, गर्म नहीं होने देता है। आपको ये भी, आपने ये भी देखा होगा कि कार, आपका ट्रैक्टर, आपकी जो ट्रक है, आपकी जो भी बसेस हैं, इन सब में पानी भरा जाता है ठंडा करने के लिए, भरा जाता है ना पानी। वो पानी क्या करता है, वो जो गर्म होता है इंजन, उसकी ऊष्मा को अपने अंदर अवशोषित कर लेता है, और ताकि इंजन का तापमान एक निश्चित तापमान से नहीं ज्यादा नहीं हो और वो अच्छे से कार्य कर सके, तो ये वहां पर भी कार्य में आता है, ठीक है ना। तो अब मैं आ जाता हूं, ये संपीड़क में जाती है सुपर हीटेड वाष्प, और संपीड़क क्या करता है, संपीड़क इसे उच्च दाब पर संपीड़ित कर देता है।
कर देता है, जिससे, जिससे क्या होता है भाई, संपीड़ित कर देगा अगर उच्च दाब पर, जिससे एक तो सबसे पहली बात है प्रेशर इंक्रीज हो गया, जिससे दाब व तापमान, दाब व ताप दोनों बढ़ जाते हैं, दोनों बढ़ जाते हैं। यानी कि पहले से ही सुपर हीटेड था, अब और ज्यादा सुपर हीटेड हो गया, ठीक है ना। यहां पर डायग्राम से आपको दिख रहा है, डायग्राम से आपको दिख रहा होगा कि यहां से यहां पर जब मैंने इसको कंप्रेस किया तो प्रेशर बढ़ता जा रहा है ऊपर की तरफ, और आप देख रहे हैं कि ये तिरछा जा रहा है, यानी इसके अंदर सुपर हीटिंग और ज्यादा ऐड होती जा रही है, यानी इसका टेम्परेचर और ज्यादा बढ़ता जा रहा है, यानी दाब और तापमान दोनों ही बढ़ जाएंगे इससे, ठीक है ना। क्या हो रहा है अभी तक अपन ने क्या पढ़ा कि जो इवेपोरेटर से सुपर हीटेड जो वाष्प आई थी, रेफ्रिजरेंट वाष्प, वो किसमें एंटर करी, कंप्रेसर में। कंप्रेसर ने उसको उच्च दाब पर संपीड़ित कर दिया और उच्च दाब पर संपीड़ित करने से उसका दाब और तापमान और अधिक बढ़ गया है, ठीक है। अब क्या होगा कि ये जो <clears throat> ये जो उच्च दाब वो सुपर हीटेड जो वाष्प होगी ये किसके अंदर एंटर करेगी, ये एंटर करेगी किसके अंदर, यहां पर हम जानते हैं कंडेंसर के अंदर, डिस्चार्ज लाइन के थ्रू। यह उच्च दाब एवं उच्च ताप, उच्च ताप युक्त वाष्प रेफ्रिजरेंट, रेफ्रिजरेंट डिस्चार्ज लाइन के थ्रू, डिस्चार्ज लाइन के थ्रू, किसके थ्रू, डिस्चार्ज लाइन के थ्रू, क्योंकि कंप्रेसर में जो सक्शन लाइन है, इवेपोरेटर सक्शन लाइन में छोड़ता है, सक्शन लाइन से कंप्रेसर अंदर ले लेता है, और जब कंप्रेसर इसे छोड़ता है तो वो कौन सी लाइन में छोड़ता है, डिस्चार्ज लाइन में। तो डिस्चार्ज लाइन से होकर संघनित्र में प्रवेश करती है, प्रवेश करती है। अब संघनित्र में प्रवेश कर दिया साहब इसने, किसने, वाष्प रेफ्रिजरेंट ने। टाइम हो गया क्या, संघनित्र में प्रवेश कर दिया तो संघनित्र इसका क्या करेगा, संघनित्र इसके अंदर जो उपस्थित गुप्त उष्मा है उसको वातावरण को दे देगा।
Connected.
लिख लेता, संघनित्र दाब में कोई परिवर्तन ना करते हुए, दाब में कोई परिवर्तन ना करते हुए
Disconnected.
ना करते हुए
Connected.
ऊष्मा स्थानांतरण के माध्यम से माध्यम से यहां पर दिखेगा नहीं आपको, उच्च दाब वाष्प को दाब वाष्प को परिवेश को ऊष्मा देते हुए ऊष्मा देते हुए उच्च दाब द्रव में परिवर्तित कर देता है, द्रव में परिवर्तित कर देता है।
Disconnected.
ये कार्य करता है कंडेंसर। ठीक है, अब कंडेंसर का ये जो कार्य है, समय हो गया आप लोगों का, यही कार्य कंडेंसर अलग अलग विधियों से फिर दिखाता है, जो अपन आगे की क्लास में पढ़ेंगे कि किस किस टाइप के कंडेंसर हैं और वो किस किस प्रकार से कार्य करते हैं। तो अलग अलग condenser according to the application, जैसे उनका अनुप्रयोग होता है, जैसे परिस्थितियों में, उसके अनुसार अलग अलग विधियों से वो ऊष्मा का स्थानांतरण करते हैं और ये जो उसका कार्य है वाष्प को द्रव में परिवर्तित करना, ये काम करते हैं। ठीक है, तो आज की क्लास को अपन यहीं पर विराम देते हैं, मिलते हैं अपन अगली क्लास में। तब तक के लिए आप सब इनको रिवाइज करते रहिएगा।